अगर आप गूगल एड रन कर रहे हो तो आपके लिए यह वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है। अगर आप एड रन कर रहे हैं और अगर आपका एड टॉप में नहीं दिखा रहा है और अगर आप एड रन कर रहे हैं और आपका सीटीआर बहुत हाई जा रहा है तो इसका मतलब हो सकता है कि आपका क्वालिटी स्कोर बहुत कम हो या बिल्कुल ना हो। आ, तो इन सब का रीज़न क्वालिटी स्कोर हो सकता है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्वालिटी स्कोर क्या होता है, आप कैसे अपने एड्स का क्वालिटी स्कोर चेक कर सकते हैं और उसको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। तो इस सारा डिस्कशन करने वाले हैं इस वीडियो में। ये तो ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है, तो उसको वीडियो को एंड तक देखिए और इसके बाद श्योर करता हूँ कि आपका एड प्रॉफिटेबल होगा। अगर आप एड रन कर रहे हैं, अगर आपका क्वालिटी स्कोर लो है तो आपको बहुत ज़्यादा CPC देना पड़ेगा और अगर आप ज़्यादा CPC दे रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपका एड प्रॉफिटेबल नहीं होगा, आप ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कमा पाएंगे। तो इस कॉन्सेप्ट के बारे में हम डिटेल से बात करेंगे, आप कैसे अपना क्वालिटी स्कोर इम्प्रूव कर सकते हैं। और मैं जितना डिटेल में बताने वाला हूँ आपको कोई वीडियो नहीं मिलेगा, because ये मैंने खुद ट्राई किया है, इसके बाद मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं बताने वाला हूँ कि क्वालिटी स्कोर क्या होता है। तो क्वालिटी स्कोर एक्चुअली आप जो भी कीवर्ड्स डालते हैं तो उसका एक क्वालिटी स्कोर कैलकुलेट किया जाता है गूगल्स के द्वारा, और उस क्वालिटी स्कोर के बेस पे वो उसमें तीन पैरामीटर देता है अपने जो भी कीवर्ड होता है उसको, एवरेज है, बिलो एवरेज है या अबव एवरेज है। अगर आपका मिनिमम क्वालिटी स्कोर एवरेज तो होना ही चाहिए, वरना आपका जो CPC बहुत हाई जाएगा और ना ही आपका Google Ads Rank करने वाला है, तो मतलब वो आपका सारा टाइम और पैसा वेस्ट होने वाला है। और, और तो मैं तो रिकमेंड करूँगा कि आपका क्वालिटी स्कोर अबव एवरेज होना चाहिए। तो ये गूगल क्या करता है, वन टू टेन आपका जो भी कीवर्ड होता है एड के लिए तो उसको रैंक देता है। तो मिनिमम आपका out of ten it should be eight, nine या टेन। अगर एट नाइन टेन है, अगर टेन है तो आपका मतलब कम CPC में भी आपका एड रन कर जाएगा। तो एड को रैंक करने के लिए दो फैक्टर इम्पोर्टेंट होता है, पहला होता है उसका क्वालिटी स्कोर और सेकंड होता है उसका CPC। अगर आपका दोनों अच्छा किया है तभी आपका रैंक करेगा, लेकिन अगर आप CPC आप लो ला सकते हैं और क्वालिटी स्कोर बढ़ा के भी आप रैंक कर सकते हैं, तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट है। और ये बहुत से लोगों को पता नहीं होता और उस पर ध्यान भी नहीं देते, जस्ट गूगल एड रन कर लेते हैं, कहीं वीडियो देख लिया, लेकिन इन सारी चीज़ों पे फोकस नहीं करते और उनको लॉस हो जाता है। तो मैंने भी पहले लॉस किया, उसके बाद ये सीखा कैसे मैंने इम्प्रूव किया।
तो ये तो हो गया हमारा क्वालिटी स्कोर। तो अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि क्वालिटी स्कोर आप कैसे चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको मेरे कैंपेन में दिखाने वाला हूँ कि मैंने कैसे मेरा क्वालिटी कीवर्ड का क्वालिटी स्कोर क्या है, राइट। तो मैं आपको लेके चलता हूँ मेरे कैंपेन के अंदर। तो इसके लिए क्या करना है, पहले आपको अपने गूगल एड अकाउंट में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको आपकी जो भी कैंपेन है उस पर क्लिक करना है। कि क्लियर कैंपेन पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है यहाँ पर लेफ्ट मेनू में कीवर्ड्स, सर्च कीवर्ड्स। जब आप इस सर्च कीवर्ड्स पे क्लिक करेंगे तो आपके यहाँ पे जो भी कीवर्ड्स होंगे दिस कैंपेन से रिलेटेड तो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएंगे। तो यहाँ पे डिस्प्ले होने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, कॉलम्स। तो एक्चुअली मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ऐड किया हुआ है कॉलम मेरा, इसमें आप यहाँ पे देख सकते हो ये क्वालिटी स्कोर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, राइट। एंड इसके इसके बाद यहाँ पे मेरा एक और दिख रहा होगा लैंड, लैंडिंग पेज एक्सपीरियंस। तो मेरा दोनों अबव एवरेज है, मेरा quality score ten of ten है वन कीवर्ड के लिए और दूसरे के लिए एट है। तो टेन बाई टेन मतलब मेरा जो अबव एवरेज है, और अगर एट है तो मेरा ये एवरेज है, और अगर एट से कम है सेवन सिक्स तो वो बिलो एवरेज है। तो वो रहेगा तो आपका एड का कोई मतलब नहीं, आपको बहुत कॉस्टली पड़ने वाला है। अगर आप शुरू में आपको ये दिखेगा नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कॉलम्स में जाना है, ठीक है। तो कॉलम्स में जाके मॉडिफाई कॉलम, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा क्वालिटी स्कोर का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये क्वालिटी स्कोर, यहाँ पे इसका क्वालिटी स्कोर, तो यहाँ पे सारे ऑप्शन है, expected C T R, landing page, landing page expected experience. तो आपको यहाँ पे मेन क्वालिटी स्कोर है, आप एक्सपेक्टेड सी टी आर भी ऐड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें, इस सारे फैक्टर मिलके आपको क्वालिटी स्कोर बढ़ाएंगे। तो वो कैसे मैं आपको वीडियो में आगे डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, आप कैसे हर चीज़ को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो इस तो ये मैंने बता दिया कि आप क्वालिटी स्कोर कैसे चेक कर सकते हैं, और और ये क्वालिटी स्कोर कब जन कब आएगा, जब आपका एड रन होने के बाद उस पर कुछ इम्प्रेशंस और क्लिक आएंगे, उसके बाद ही ये क्वालिटी स्कोर कैलकुलेट होता है। एक्चुअली क्वालिटी स्कोर कैलकुलेट करने के लिए एटलीस्ट टेन परसेंट समथिंग इसका कुछ क्राइटेरिया है, इतने इंप्रेशन आएंगे आपके एड पे तभी ये जनरेट होगा और तभी आप चेक कर पाएंगे। तो उसके बेस पे आपको इसको इम्प्रूव करना है, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपना क्वालिटी स्कोर कैसे बढ़ा सकते हैं। आ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वालिटी स्कोर। तो क्वालिटी स्कोर बढ़ाने, क्वालिटी स्कोर क्या होता है, तीन फैक्टर से मिलके बना होता है। तो तीन फैक्टर, एक होता है एक्सपेक्टेड सी टी आर, दूसरा होता है एड रिलेवेंस, और थर्ड होता है आपका लैंडिंग पेज, लैंडिंग पेज का भी रिलेवेंस, राइट।
तो मैं लैंडिंग पेज का रिलेवेंस, लैंडिंग पेज का कैसा एक्सपीरियंस है, तो मैं तीनों चीज़ों अभी आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहला जो फैक्टर वो होता है आपका एक्सपेक्टेड सीटीआर। तो एक्सपेक्टेड सीटीआर क्या होता है? सीटीआर का मतलब तो आपको पता ही, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो क्लिक थ्रू रेट होता है, राइट। मतलब आपके कितने इंप्रेशन आए, कितने क्लिक आए, तो उसको जो डिवाइड होकर आपका जो स्कोर बनता है, राइट। आ, तो नॉर्मली क्या होता है, आपका जितना सीटीआर अच्छा होगा उतना आपका एड का क्वालिटी स्कोर अच्छा होगा। तो एक्सपेक्टेड सीटीआर कैसे चेक करते हैं वो भी अभी मैंने आपको क्वालिटी स्कोर दिखाया था, तो वहाँ पे कॉलम था एक्सपेक्टेड सीटीआर। तो एक्सपेक्टेड सीटीआर आपका अबव एवरेज होना चाहिए या मिनिमम एवरेज होना चाहिए। अगर आपका एक्सपेक्टेड सीटीआर अबव एवरेज है, अगर आपका लैंडिंग पेज का जो स्कोर अबव एवरेज है, और अगर आपका, तो इन सबको मिलके आपका क्वालिटी स्कोर अबव एवरेज आएगा, तो आपका रैंक कर पाएगा। तो एक्सपेक्टेड सीटीआर क्या होता है? सीटीआर आपको पता है। तो एक्सपेक्टेड सीटीआर मतलब ये एक्सपेक्टेड है, राइट। तो मतलब पहले से डिसाइड नहीं है, लेकिन गूगल के पास क्या होता है, डेटा होता है, तो उसके बेसिस पे वो ऑलरेडी अज्यूम कर लेता है कि जो आपका एड कॉपी है, right, ad copy, landing page, इन सबको मिला के आपका क्या एक्सपेक्टेड सीटीआर हो सकता है। तो एक्सपेक्टेड सीटीआर होने के लिए क्या करना है, आपका एड कॉपी प्रॉपर होना चाहिए, राइट। प्रॉपर मीन्स आपका जो आ, कोई भी यूज़र्स, जैसे कोई भी कीवर्ड सर्च करके आपका एड दिखाया गूगल ने, राइट। तो गूगल क्या करता है, रेंडमली दिखाता है, ज़रूरी नहीं आपका रेंडमली आपका रेड एड कभी टॉप में दिखा देता है। तो उस पर मतलब कोई भी यूज़र ने एड देखा तो उस पर क्लिक करने की क्या पॉसिबिलिटी है, मतलब आप दस बार उसने ऐड दिखाया तो यूज़र कितनी बार क्लिक कर सकता है। तो गूगल के पास ऑलरेडी डेटा है कि अगर आपका जो एड कॉपी बहुत अच्छा है, अट्रैक्टिव है, आपके पास कॉल टू एक्शन है, तो आप उसको एक्सपेक्टेड सीटीआर कैसे बढ़ा सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जैसे आपका जो उसमें आपको बाय नाउ या ऑर्डर, मतलब कॉल टू एक्शन आपको ज़रूर डालना है। तो कॉल टू एक्शन है मतलब आप यूज़र के क्लिक करने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, ऐसा गूगल मानेगा। दूसरी चीज़, आप उसमें कुछ ऐसा ऑफर दे सकते हैं, राइट। तो ऑफर से भी या limited limited time limited time discount. तो दूसरा फैक्टर आपका एक तो कॉल टू एक्शन होना चाहिए और एक आप स्केरसिटी डाल सकते हैं। स्केरसिटी मतलब limited time offer, action fast, buy now, ऐसा कुछ डालेंगे तो भी मतलब आपका जो एक्सपेक्टेड सीटीआर बढ़ जाएगा। तो ये दो मेन पॉइंट, दो पॉइंट्स मेन है आपका, एक तो कॉल टू एक्शन जरूर होना चाहिए और दूसरा स्केरसिटी होना चाहिए, और थर्ड चीज़ वही आपका एड से रिलेवेंस होना चाहिए, राइट। तो, तो इन तो इन तीनों को मिला के आपका एक्सपेक्टेड सीटीआर बढ़ जाएगा, मतलब अब एवरेज।
तो ये था फर्स्ट पॉइंट। अभी सेकंड पॉइंट बता, बताता हूँ, एड रिलेवेंस। तो ये तो एड रिलेवेंस क्या होता है, तो ये बहुत ज़रूरी है इसको समझना, एड रिलेवेंस। तो ये डिपेंड करता है अगर आप किस चीज़ के लिए एड रन कर रहे हो और जिस चीज़ का मतलब आपका कोई प्रोडक्ट के लिए कर रहे हो या कोई आपका सर्विस के लिए कर रहे हो, तो आपका जो पूरा कॉपी होता है ना एड का पूरा कॉपी, मतलब आपका जो हेडलाइन है, डिस्क्रिप्शन है, जो भी आप लिख रहे हैं ना वो सारा रिलेवेंस होना चाहिए। रिलेवेंस मतलब आपका एड का एक ही टोन होना चाहिए। तो अभी आपको समझ नहीं आया तो ठीक है, अभी मैं एक एग्जांपल देके समझ समझाता हूँ। फॉर एग्जांपल जैसे आप एड रन कर रहे हो, जैसे वेट लॉस प्रोडक्ट या कंसल्टेंसी कुछ भी, तो जैसे आप वेट लॉस एक बहुत बड़ा निश है, तो उसमें भी आपको जैसे किस चीज़ के लिए वेट लॉस में किस चीज़ के लिए रन, रन कर रहे हो, तो फॉर एग्जांपल आप रन कर रहे हो वेट लॉस डाइट, तो ये क्या आपका हो गया टोन, मतलब तो अब आपका जो पूरा एड कॉपी होगा वो वेट लॉस डाइट इसी कीवर्ड के अराउंड होना चाहिए, इससे बाहर नहीं जाना चाहिए। तो एड रिलेवेंस में आपने डाल दिया बेस्ट वेट लॉस डाइट या प्रोडक्ट नाम है तो वो डाल दीजिए, लेकिन आपने आ, कुछ और डाल दिया जैसे वेट लॉस एक्सरसाइज, तो अभी क्या होगा उसका एड का रिलेवेंस ख़त्म हो गया, समझे आप। तो अगर आपको वेट लॉस डाइट डालना है तो आपका जो एड कॉपी हेडिंग में भी वही होना चाहिए वेट लॉस डाइट, और आपका जो डिस्क्रिप्शन उसमें भी आपका वेट लॉस डाइट कीवर्ड होना ज़रूरी है। अगर आपने कुछ और डाल दिया वेट लॉस एक्सरसाइज या वेट लॉस जूस कुछ भी, तो आपका एड रिलेवेंस ख़त्म हो जाएगा और आपका quality score अच्छा नहीं आएगा। इसके लिए मैं आपको इस एड रिलेवेंस के लिए मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा। फॉर एग्जांपल जैसे आप ना वेट लॉस डाइट है तो आपको क्या करना है, आपका जो कीवर्ड डाल रहे हो ना, या तो आप उसको एग्जैक्ट मैच में डालिए तो भी आपका वो रिलेवेंस रहेगा, या आप ब्रॉड मैच में सॉरी फ्रेज मैच में भी डालेंगे तो एग्जैक्ट रहेगा। लेकिन अगर आपने वेट लॉस डाइट और इसको आपने डाल दिया ब्रॉड मैच में, तो मतलब आपका वो वेट लॉस हर कीवर्ड पे आपका एड दिखेगा और उसका रिलेवेंस ख़त्म हो जाएगा। तो अगर आप तो इसको आप फ्रेज मैच या फिर एग्जैक्ट मैच ही यूज़ करें। तो ये ये था पहला टिप्स। और दूसरा टिप्स ये है कि आप उसमें नेगेटिव कीवर्ड्स डालिए। जैसे आपने डाल दिया वेट लॉस डाइट, तो अगर तो आपको नेगेटिव कीवर्ड में डाल देना है कि वेट लॉस सप्लीमेंट या वेट लॉस एक्सरसाइज, तो वो तो आपका एड उस कंडीशन में नहीं दिखेगा। अगर आपने नेगेटिव कीवर्ड डाल दिया तो भी आपका एड रिलेवेंस मेंटेन रहेगा। तो एड रिलेवेंस के लिए मैंने तीन फैक्टर बता दिए। एक तो आपका कीवर्ड आपका हेडलाइन में होना चाहिए, डिस्क्रिप्शन में होना चाहिए सेम कीवर्ड उससे, और आपका जो एग्जैक्ट और फ्रेज में यूज़ कर सकते हैं और नेगेटिव कीवर्ड यूज़ कर सकते हो। इन तो इन सब का यूज़ करके आपका एड रिलेवेंस बहुत बढ़ जाएगा, राइट।
तो ये दूसरा फैक्टर था। और थर्ड और मोस्ट इम्पोर्टेंट, लाइक तीनों का जो मिला के इसका जो क्वालिटी स्कोर कैलकुलेट होता है, तो लैंडिंग पेज, तो इसके बारे में बहुत कम लोगों को पता होता है कि लैंडिंग पेज को आप कैसे रिलेवेंस बना सकते हैं और आपका क्वालिटी स्कोर बढ़ा सकते हैं। तो लैंडिंग पेज में मैं कुछ पॉइंट बताने वाला हूँ जिनको आप इम्प्रूव करके आपका क्वालिटी स्कोर बढ़ा सकते हैं। तो लैंडिंग पेज में भी मोस्टली लोग मिस्टेक क्या करते हैं, मतलब आपने एड को भी बना दिया, डिस्क्रिप्शन पे आप डाल दिया, लेकिन आप जब आप जब कोई आपके लैंडिंग पेज पे आता है तो आपने डिस्क्रिप्शन में तो आप बात कर रहे हो जैसे वेट लॉस डाइट, और आपने लैंडिंग पेज पे कुछ और बता दिया, लाइक वेट लॉस प्रोडक्ट के बारे में बता रहे हो या एक्सरसाइज के बारे में बता रहे हो या कुछ और प्रमोट कर रहे हो, तो आपका रिलेवेंस ख़त्म हो गया। मतलब तो मैंने क्या बताया, आपका जो जब कोई भी यूज़र सर्च करके आया तो उसको कीवर्ड का रिलेवेंस, आपका एक्सपेक्टेड सीटीआर, आपका एड कॉपी का रिलेवेंस और लैंडिंग पेज, तीनों का एक टोन होना चाहिए, मतलब एक ही टॉपिक और एक ही कीवर्ड सब जगह होना ज़रूरी है। तो इससे क्या होगा, आपका तीनों फैक्टर सिंक में होंगे तो जाके कीवर्ड आपका स्कोर बढ़ेगा। तो लैंडिंग पेज में पहला तो मैंने बता दिया कि आपका जो रिलेवेंट होना चाहिए, आपका जो भी कीवर्ड या जो भी टोन है। दूसरी चीज़ है, दूसरा फैक्टर होता है लैंडिंग पेज में, वो होता है उसका पेज स्पीड। तो लोग क्या करते हैं, किसी का भी कॉपी मार के वो बना लेते हैं, लेकिन वो चेक नहीं करते कि आपका पेज स्पीड क्या है। तो पेज स्पीड कैसे चेक कर सकते हैं और आप कैसे अपने लैंडिंग पेज की का वो पेज स्पीड बढ़ा सकते हैं, तो उसके लिए मैं आपको कुछ टूल्स बताने वाला हूँ। तो आप उनमें जाके आपको क्या करना है, आपके जो लैंडिंग पेज का यूआरएल डालना है तो आपको सब कुछ दिखा देगा कि आपका लैंडिंग पेज का स्पीड क्या है, आपको क्या इम्प्रूव करना होता है, तो सजेशन देगा। तो आप सजेशन को फॉलो करके आप अपने पेज की क्वालिटी, पेज का स्कोर बढ़ा सकते हैं, पेज की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। दूसरा फैक्टर जो होता है वो आपका लैंडिंग पेज मोबाइल फ्रेंडली होना चाहिए, because नावडेज अधिकतर लोग मतलब डेस्कटॉप पे तो कम, मोबाइल में ज़्यादा सर्च करते हैं। तो उसमें तो जब भी आप लैंडिंग पेज क्रिएट करें तो हमेशा चेक करें कि आपका मोबाइल व्यू में जाके चेक करें, आप जो भी टूल यूज़ कर रहे हैं लैंडिंग पेज के लिए, चाहे वर्डप्रेस या कोई दूसरा, तो उसमें आपका जो आपको ऑप्शन मिलता है लाइक मोबाइल का, तो उसमें जाके चेक करें आपका सारा कंटेंट बराबर है, इमेजेस जो भी है और वो प्रॉपर दिख रहा है, प्रॉपर लोड हो रहा है, तो वह आपका लैंडिंग पेज एक्सपीरियंस बढ़ा देगा। तो मैं एक बार टूल बता देता हूँ, ठीक है। तो मैंने लैंडिंग पेज में तीन बता दिया, आपका रिलेवेंट होना चाहिए, कीवर्ड सब होना चाहिए। दूसरा पॉइंट आपका पेज स्पीड होना चाहिए, वो मैं टूल बता रहा हूँ, उसमें आप जाके चेक करके और आपके पेज को इम्प्रूव कर सकते हो। थर्ड थिंग, आपका मोबाइल फ्रेंडली होना चाहिए, मोबाइल में भी आपका बराबर दिखना चाहिए, कुछ ब्रेक नहीं होना चाहिए। तो मैं टूल बता देता हूँ एक बार आपको। तो आपको क्या करना है, गूगल पे जाके टाइप करना है पेज स्पीड, राइट। तो पेज स्पीड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दो टूल्स दिखेंगे। तो मैं भी जनरली ये दो ही यूज़ करता हूँ। तो आपको जो पहला दिख रहा होगा पेज स्पीड इनसाइट, तो ये क्या है, गूगल का खुद का टूल है।
और एक एक और दूसरा अच्छा टूल है वह है जी टी मैट्रिक्स। तो मैं दोनों यूज़ किए हैं, दोनों अच्छे हैं। तो तो फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे आपको इस पर क्लिक करना है तो यहाँ पे अभी आपको क्या करना है, यूआरएल डालना है आपके लैंडिंग पेज का। तो अभी फॉर एग्जांपल मैं अपना नहीं डालता, जैसे गूगल पे सर्च मारते हैं अपन कुछ भी, कोई भी रैंडमली ले रहा हूँ, राइट। अभी आपको इसको कॉपी करना है। फॉर एग्जांपल आपका ये लैंडिंग पेज है तो यहाँ पे आपको टाइप कर देना है जो भी फुल यूआरएल हो और क्लिक करना है एनालाइज पर। तो भी आप देख सकते हैं ये आपको सारा रिपोर्ट बता देगा। अभी ये जनरेट कर रहा है डायग्नोसिस। तो अभी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा टॉप में एक तो मोबाइल और डेस्कटॉप, तो आप दोनों व्यू पे क्लिक करके देख सकते हैं आपका पेज का स्टेटस क्या है। तो यहाँ पे ठीक है, तो यहाँ पे हर चीज़ के लिए आपको दिखा रहा है। तो यहाँ पे इसका रैंकिंग क्या है, ग्रीन आ रहा है, मतलब इसका स्कोर बहुत अच्छा है, इसने ऑप्टिमाइज़ किया हुआ है। इसने स्कोर बताया है 89, मतलब 89 अच्छा है। तो यहाँ पे आप एक देख सकते हैं 0 से 9 और 51 टू 9 है तो आपको ऑरेंज दिखाएगा, 90 टू 100 है तो ये ग्रीन में दिखाएगा। तो आपका ये जो ग्रीन में आएगा तो सबसे बेस्ट है। तो आप ट्राई करना कि आपका 90% तो स्कोर इसका 90 तो आए। तो कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं आप, जैसे आपको मैं कुछ बता दूं, अगर आप इमेज का साइज बड़ा है तो उसको कंप्रेस करके डाल सकते हैं, वीडियो डाल रहे हो तो उसको भी कंप्रेस करके डाल सकते हैं। तो ये कुछ तरीके होते हैं, ये गूगल आपको खुद बताएगा आप कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सजेशन देगा, राइट, डायग्नोसिस पे, जैसे मतलब ये आप देख सकते हैं यहाँ पे दिखा रहा है क्या अवॉइड करना है। आ, तो यहाँ पे जाके लिस्ट में दिखाएगा आपको क्या क्या, जैसे इसने दिखाया रिसोर्सेज फाउंड, तो सारा डिटेल एक एक आपने क्या फाइल कॉल हो रहा है, यूज़ हो रहा है, तो आप आ, सबको इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ये सजेशन देगा तो आप अपने पेज पे अप्लाई करेगा तो आप इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ये डेस्कटॉप था और ये इसका मोबाइल व्यू, तो मोबाइल में आप देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट, मतलब बहुत अच्छे से ऑप्टिमाइज़ किया हुआ है इसने। तो आप इसका यूज़ करके आपका पेज का स्पीड बढ़ा सकते हैं, जो जो ये आपको सजेशन दे। इसके अलावा एक और टूल बताया था जी टी मैट्रिक्स, वो और भी डिटेल में बताता है। तो दोनों टूल अच्छे हैं, आप कोई सा भी यूज़ करके अपना क्वालिटी स्कोर बढ़ा सकते हैं। अगर आपको और भी ऐसे वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट में बताना और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।